दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं how to slow Windows 10 speed after an update. चलें वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले हम स्टार्ट के बटन पर राइट क्लिक करेंगे, रन कमांड में आएंगे, यहाँ पर हमने टाइप करना है परसेंटेज ऐप डाटा परसेंटेज और ओके के बटन पर सिंपल सा एक अप्लाई करना है। तो इसका जो बॉक्स है कुछ इस तरह से हमारे पास एल्यूमिनेट होगा। यहाँ पर हमने क्या फाइंड आउट करना है, ऐप डाटा। ऐप डाटा के बटन पर हमने अप्लाई करना है या टैब पर अप्लाई करना है। लोकल में आना है। लोकल के फोल्डर में आने के बाद यहाँ पर हमने फाइंड आउट करना है टेम्प। तो टेम्प को फाइंड आउट करने के बाद इस पर डबल क्लिक करेंगे और यहाँ पर जितनी भी जंक्स फाइल्स हैं या GARBAGE files हैं इनको सिलेक्ट करने के बाद डिलीट कर देंगे। सिंपल सा वर्क है, इसको क्लोज़ करेंगे। क्लोज़ करने के बाद जो मेन काम हमने करना है, माई कंप्यूटर पर डबल क्लिक करना है। इसकी विंडो कुछ इस तरह से हमारे पास अपीयर होगी। यहाँ पर हमने क्या करना है, सी ड्राइव में आना है और विंडोज़ में आना है। विंडोज़ के फोल्डर में आने के बाद यहाँ पर फाइंड आउट करना है सॉफ्टवेयर डिस्ट्रीब्यूशन। तो जैसे ही सॉफ्टवेयर डिस्ट्रीब्यूशन फोल्डर पर डबल क्लिक करेंगे तो यहाँ पर जितनी भी फाइल्स हैं इनको हमने कंट्रोल ए करना है और डिलीट के बटन पर प्रेस करना है, यानी कि राइट क्लिक करना है, मेन्यू में आना है, डिलीट करना है। डिलीट करने के बाद इसको हमने क्लोज़ करना है। ये था हमारा सिंपल सा वर्क। इसके बाद फिर हमने आना है रन कमांड में। रन कमांड पर अप्लाई करने के बाद यहाँ पर हमने टाइप करना है परसेंटेज टैम परसेंटेज। तो ये टाइप करने के बाद ओके के बटन पर जैसे ही हम अप्लाई करेंगे तो इसका जो इंटरफेस है कुछ सिंपल सा है। तो यहाँ पर हमारे पास जितनी भी फाइल्स होंगी मैं यहाँ पर पहले ही ऑलरेडी रिमूव कर चुका हूँ। आपने यहाँ पर सेम जैसे प्रीवियस हमने डिलीट की है, आपने इसको डिलीट करना है। इसके बाद फिर रन कमांड में आना है। रन कमांड में आने के बाद यहाँ पर हमने टाइप करना है प्रीफिच। प्रीफिच जो है हमारे सिस्टम को काफ़ी स्लो करती है। ओके करना है। ओके करने के बाद इसका जो बॉक्स है कुछ इस तरह से अपीयर होगा। कंट्रोल ए करना है या इसको सिलेक्ट करने के बाद राइट क्लिक करना है और यहाँ पर इसको डिलीट करना है। जैसे ही हम डिलीट करेंगे तो यहाँ पर अगर हम देखें तो हमारी जो फाइल्स हैं वो डिलीट हो चुकी हैं। डिलीट करने के बाद आपने इस बॉक्स को क्लोज़ करना है। क्लोज़ करने के बाद फिर आपने क्या करना है, रन कमांड को ओपन करना है। जैसे ही हम रन कमांड को ओपन करेंगे यहाँ पर हमने टाइप करना है टेम्प। टेम्प को टाइप करने के बाद सिंपल वही प्रोसेस है, ओके के बटन पर अप्लाई करना है। इसका जो बॉक्स है कुछ इस तरह से एल्यूमिनेट होगा। इसको कंट्रोल ए करना है, तमाम फाइल्स को सिलेक्ट करना है, राइट क्लिक करके डिलीट करना है। जैसे ही हम इसको डिलीट करेंगे यहाँ पर हमने चेक करना है, स्किप करना है। स्किप करने के बाद इस बॉक्स को क्लोज करना है और वापस आना है अपनी रिसाइकल बिन में। रिसाइकल बिन में आने के बाद तमाम जितनी भी जंक्स फाइल हैं यहाँ से हमने इसको एम्प्टी करना है, यानी यहाँ से इसको हमने रिमूव करना है। इससे हमारे पीसी की जो स्पीड है वो काफ़ी फास्ट होने वाली है।